तो आज की हमारी इस ऑनलाइन क्लास में हम पिवट टेबल में कैलकुलेशन करने जा रहे हैं। तो पिवट टेबल में कैलकुलेशन हमने नहीं किया था राइट सर?
हाँ, नहीं किया सर।
तो चलिए पिवट टेबल की कैलकुलेशन करते हैं। ये काम करते हैं, एक data लेता हूँ मैं, इसी data को कॉपी करता हूँ, नई सीट पे पेस्ट करता हूँ। data में मान लीजिए एक कैलकुलेशन है, एक कैलकुलेशन में हटा देता हूँ, ठीक है। तो अब मैं इस data पे पिवट लगाने जा रहा हूँ। इस data के ऊपर हम पिवट लगाएंगे। चलिए, तो जैसे ही हम इसको सिलेक्ट करते हैं और करते हैं पिवट टेबल, तो एक नई सीट में हमारी पिवट खुल के आती है। तो सबसे पहले मान लीजिए मैं यहाँ पे नेम वाइज क्वांटिटी लेता हूँ, तो पता चल रहा है कि किसका कितना हमारा क्वांटिटी किया है सेल। अब मुझे इसमें इसका परसेंटेज निकालना है, मतलब कि मेरा टारगेट है तीस हजार रुपये का, तो किसने तीस हजार से ज़्यादा सेल किया हुआ, किसने अपना टारगेट का कितना परसेंट अचीव तीस हजार अमाउंट जो है सेल हुआ है। तो मुझे पता करना है कि तीस हजार से ज़्यादा किसने कितना सेल किया है, तो कितना परसेंट अपने टारगेट को उसने किसी ने अचीव किया है, तो या फिर कंट्रीब्यूशन निकालना हो। तो फिलहाल हम चलिए ये करते हैं, <clears throat> target निकालते हैं। तो यहाँ पे हम डेट डाल देते हैं और यहाँ पे हमारा टारगेट है, तो एक नया लाइन ऐड कर देते हैं टारगेट, और यहाँ पे मैं तीस हजार कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अब वो जो तीस हजार है उसे बाकी को डिवाइड करना है, तो सम ऑफ क्वांटिटी में नीचे हम जाएंगे वैल्यू फील्ड सेटिंग पे। या फिर हम एक काम कर सकते हैं, क्वांटिटी को मैं एक बार और रख लेता हूँ। मतलब क्या है कि वैल्यू में एक फील्ड को आप मल्टीपल टाइम्स रख सकते हैं। फिर वैल्यू फील्ड सेटिंग में जाते हैं, उसके बाद यहाँ पे शो वैल्यू एज पे आते हैं। कैलकुलेशन में देखिए नो कैलकुलेशन होता है, तो नो कैलकुलेशन को डाउनलोड कीजिएगा तो यहाँ पे आपको परसेंटेज ऑफ दिखेगा। इस परसेंटेज ऑफ में हमने बोला नेम और इसकी जगह सेलेक्ट कर लिया टारगेट। देखिए यहाँ टारगेट नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा ना, तो ना आने के पीछे रीजन ये है क्योंकि हमने हमने data को एक्सपेंड नहीं किया है। क्योंकि कोई भी पिवट टेबल में कोई भी चेंजिंग करते हैं, जैसे मान लीजिए यहाँ पे तेरह की जगह पे मैंने एक सौ तीस कर दिया, तो आप यहाँ पे जस्ट रिफ्रेश करके data को अपडेट कर सकते हैं। लेकिन नई data ऐड हुई है तो आपको पिवट को रीसेलेक्ट करना होगा। मतलब कि जब आप पिवट लगाए थे तो आपकी सिलेक्शन थ्री नाइन वन फोर तक था, तो आपको बढ़ाकर वन फाइव करना पड़ेगा, क्योंकि पिवट अपने आप जब ये data आपको नया data ऐड होने पे अपने आप अपने रेंज को एक्सपेंड नहीं करता है, इंक्रीज नहीं करता है। तो पिवट टेबल एनालिसिस पे आते हैं और यहाँ पे हमारे पास है change data source. Change data source पे क्लिक करेंगे और अपने data को दोबारा से सिलेक्ट कर लेते हैं एंड ओके करते हैं। आ गया। अब मैं यहाँ फील्ड सेटिंग पे जाऊंगा, वैल्यू पे जाऊंगा और नो कैलकुलेशन की जगह पे परसेंटेज ऑफ करूंगा और यहाँ पे मैं सिलेक्ट करूंगा टारगेट एंड जितने भी नंबर्स है वो टारगेट से आपका डिवाइड हो गया। तो इसमें सिर्फ हम यही नहीं कर सकते, आप ये भी कर सकते, कंट्रीब्यूशन भी कर सकते हो। जैसे मान लीजिए कि मैं एक काम करता हूँ, इसको हटाता हूँ, सिटी को भी हटाता हूँ, मैं यहाँ पे सेल्स मोड वाइज मैं क्वांटिटी का टोटल निकालता हूँ और मुझे इसका कंट्रीब्यूशन चाहिए। इसमें हमें ये नहीं चाहिए, टारगेट हटाया तो हाँ, कंट्रीब्यूशन चाहिए कि किसका कितना परसेंट सेल है, मतलब कि हर नंबर को उसके टोटल से हमें डिवाइड करना है, समझे। तो मैं इस पर डबल क्लिक करूंगा और इस पे आऊंगा कैलकुलेशन में, यहाँ पे देखिए percentage of grand total, grand total and okay. तो इसने बता दिया कि किसका कितना परसेंट टारगेट अचीव है, कंट्रीब्यूशन। तो इसमें और चीजें भी है, percentage of row total, percentage column total, तो ये क्या है जिसको जान लीजिए। तो मैं कंट्रोल जेड करता हूँ, हाँ यहाँ पे मैं प्रोडक्ट को रखता हूँ कॉलम में। तो अब देख लीजिए कि आपका रो टोटल जो है आपका रो टोटल ए है और कॉलम टोटल आपका ए है और ए रहा आपका फाइनल ग्रांड टोटल। तो अगर आप इस पे कॉलम लेवल पे जा, यहाँ पे नो वैल्यू एज पे जाते हैं, नो कैलकुलेशन पे अगर ग्रांड टोटल करते हैं तो इस उन्नीस हजार उन्नीस साठ तिरपन से बाकी हर एक नंबर को डिवाइड कर देगा। अगर आप कॉलम टोटल लेते हैं तो कॉलम टोटल में क्या होगा कि जो हर कॉलम का जो टोटल है वो अपने कॉलम में वो अपने टोटल से डिवाइड करके आपका कंट्रीब्यूशन निकाल देगा। रो टोटल करते हैं तो आपका रो टोटल इसके रो से सबको टोटल कर देता है। तो ये आपका percentage of column row and grand total का ऑप्शन है। दूसरा होता है परसेंटेज ऑफ पेरेंट टोटल।
ठीक है। तो ये आपका पेरेंट टोटल जो है निकल कर आया था। मैं प्रोडक्ट को हटा देता हूँ तो आप देखिएगा। उसके बाद इसमें अगर हम बात करते हैं टोटल की, तो इसमें और भी चीज़ें हैं, जैसे कि क्युमुलेटिव टोटल। मैं एक बार क्वान्टिटी को एक और ऐड करता हूँ यहाँ पे। तो अगर मैं इसको क्युमुलेटिव टोटल कर देता हूँ तो आपको एक के नीचे एक के नीचे ऐड करके आ जाएगा। रनिंग टोटल इसको होता है क्युमुलेटिव टोटल को, ये आपका रनिंग टोटल है। इसमें और भी बहुत सारी कैलकुलेशन है, आप इसको देख लीजिएगा, जो कैलकुलेशन समझ में नहीं आएगी हम डिस्कस कर लेंगे उसके ऊपर। ठीक है नवीन जी।
ठीक है सर। सर ये रनिंग टोटल क्या होता है?
क्युमुलेटिव टोटल होता है, जैसे कि ये आपका इकतालीस हजार था, उसके बाद इकतालीस सैंतीस जोड़ के यहाँ पर अठहत्तर हजार हो गया, फिर इन तीनों को जोड़ के हो गया।
ओके ओके।
जैसे मान लीजिए मंथली सेल है आपको, जैन में आपका इतना सेल था, फाइव का सेल ऐड हो गया, टिल्ड फाइव आपका इतना सेल हो गया, टिल्ड मार्च आपका इतना सेल हो गया।
हम्म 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 हम्म, Okay sir.
ठीक है।
हम्म, ठीक है सर।
अब बात करते हैं हम कॉलम टोटल की। जैसे कि हमने नेम वाइज रखता हूँ यहाँ पे, ये हटा देता हूँ, हाँ प्रोडक्ट वाइज रखता हूँ। तो प्रोडक्ट वाइज हमने यहाँ पे क्वांटिटी का टोटल और एम आर पी का हमने एवरेज निकाल लिया। एवरेज का एम आर पी का टोटल तो हो नहीं सकता ना सर।
हम्म।
अब मुझे यहाँ पे चाहिए टोटल अमाउंट, क्योंकि मेरे data में यहाँ पे ये दिखाया गया है कि भाई ऑनलाइन कविता ने हैदराबाद में रैम को बेचा है सिक्सटी नाइन क्वांटिटी आठ सौ छप्पन रुपये के हिसाब से। तो इसके कितना रुपए हुए, रुपए की कैलकुलेशन नहीं है, कितना टैक्स हुआ उसका कैलकुलेशन नहीं है, कितना कमीशन हुआ उसकी कैलकुलेशन नहीं है। तो कैलकुलेशन हम पिवट में करना चाहते हैं। तो अब यहाँ पे बात होती है दो फील्ड को आपस में कैलकुलेट करने की। तो इसके लिए हम डिजाइन पे जाएंगे और यहाँ पे value item set, sorry field item set दिख रहा है, इसमें कैलकुलेटेड फील्ड पे आएंगे और यहाँ पे देते हैं अमाउंट, राइट। और अमाउंट में क्या होगा हमारा, यहाँ हम दो प्रोडक्ट को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे। हम क्वांटिटी को लेंगे मल्टीप्लाई बाय एम आर पी। अब यहाँ पे देखिए ऐड, तो यहाँ आपके सामने टोटल आ गया। ऐसे ही कैलकुलेट करेंगे। यहाँ पे मान लीजिए मुझे चाहिए टैक्स मतलब जी एस टी, तो यहाँ पे क्या होगा, मुझे टोटल का अट्ठारह परसेंट निकालना है मान लीजिए। तो टोटल को यहाँ पे अमाउंट जो हमारा, इस अमाउंट को सेलेक्ट करके मल्टीप्लाई बाय अट्ठारह परसेंट। अब मुझे दो परसेंट कमीशन भी निकालना है, तो वापस जाऊंगा इस पे वैल्यू फील्ड सेटिंग में, और यहाँ पे मान लीजिए कमीशन लिया और यहाँ कमीशन होगा अमाउंट का टू परसेंट, इसको हमने ऐड कर दिया। अब मुझे सबको सम करना है, टोटल निकालना है, ग्रांड टोटल। तो यहाँ पे टोटल आपका हो गया amount plus G S T plus commission, ठीक है, ये आपका निकल गया। तो इस तरह की कैलकुलेशन जो है आप कर सकते हो पिवट के अंदर, समझ गए? Sunil ji good morning.
Good morning sir, net connect ही नहीं हो रहा था, मैं तो जग तक गया था।
कोई बात नहीं, मैंने रिकॉर्ड कर दिया है, रिकॉर्डिंग हम डाल के आपको भेज देंगे। तो यहाँ पे इस तरह से हम इसकी कैलकुलेशन कर सकते हैं। अब क्या बात आती है, क्या सर हम वर्कशीट का ही कैलकुलेशन कर सकते हैं, क्या इसमें कोई Excel के फॉर्मूले को भी किया जा सकता है? Excel के वो फॉर्मूले किए जा सकते हैं जो फॉर्मूले आपके मैथमेटिकल फॉर्मूले जिसका रिजल्ट मैथमेटिक्स है वो किया जा सकता है। जैसे कि हमें टोटल कॉल्स, हमें टोटल कॉल्स आपके यहाँ दिखा हुआ है, तो हमें ये पता करना है, हमें इंसेंटिव देना है कि अगर किसी ने कॉल्स के लिए, अगर मान लीजिए किसी ने अगर हंड्रेड से नीचे कॉल किया है तो उसको फाइव हंड्रेड की इंसेंटिव मिलेगी, हंड्रेड से हंड्रेड और टू हंड्रेड के बीच में किया है तो उसको टू हंड्रेड कॉल किया। तो उसके लिए क्या करेंगे, हम यहाँ पे जाएंगे data में, सॉरी इंसर्ट में आते हैं, पिवट टेबल लगाते हैं। तो इस तरह से मुझे कॉल्स को जोड़ के आपस में एक कैलकुलेशन करना है। तो मैंने यहाँ पे नेम वाइज टोटल कॉल्स यहाँ दे दिया। तो अब यहाँ पे मुझे क्या करना है कि अगर किस किसी पर्सन ने इसके मैक्सिमम कर देता हूँ, जाइए मैक्स, तो किसी की मैक्सिमम सेल अगर दो सौ से ऊपर है, तीन सौ से ऊपर है, तो उसका कुछ करना है। तो अब यहाँ पे मुझे देखना होगा कि कैलकुलेटेड फील्ड में आ, मुझे यहाँ पे आई I N C और यहाँ पे कंडीशन देना होगा कि इक्वल if max, ठीक है, मैक्स में हम देते हैं टोटल कॉल्स।
टोटल नहीं, टोटल कॉल्स करना है हमें। अगर वो less than equal to two hundred है तो फाइव थाउजेंड, अदरवाइज मान लीजिए दो एक ही कंडीशन में लगाया हुआ है, ऐसे इफ की फॉर्मूले भी लगाई जा सकती है, ठीक है। ऐसे आप मैथमेटिकल कंडीशन भी लगा सकते हो। तो आगे जब हम फॉर्मूला सीखेंगे इसको तो और ज़्यादा इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो मैथमेटिकल कैलकुलेशन इस तरह से हमने आपको कराया है, राइट। और आप लोग अगर सैटरडे को कल अगर शाम के